भगवान स्री क्रिस्न के मोटिवेशनल विचार हमारे जीवन को नई दिशा दिखाने का काम करते हैं। अगर हम इसे ध्यान से सुने और अपनी जिंदगी में फोलो करें तो हमें सफल होने से कोई नहीं रोख सकता। दिखावे के लिए अच्छा होना बुरा होनी से भी बुरा है। अंदाज इनसान को हर रिष्टे से दूर कर देता है। जब तक आप कुछ बनोगे नहीं तब तक नो ही आपको कोई इज़त देगा और नो ही कोई आपकी सुनेगा। कभी-कभी दिल में तकलीफ होती है और तकलीफ देने वाले दिल में होते हैं। रिष्टों की फिक्र करना छोर दीजिए, जिनको जितना साथ देना है वह उतना ही साथ निभाएंगे। जो होकर भी नो हो उसका होना कैसा, अगर रिष्टे सिर्फ नाम के हैं तो उसके लिए रोना कैसा। सब्द ही ऐसी चीज है जिसकी वज़ा से इनसान या तो दिल में उतर जाता है, या फिर दिल से उतर जाता है। किसी का बुरा उतना ही करना चाहिए, जब वह तुम्हारे साथ उतना बुरा करे, जितना आपने उसके साथ किया है, तब आप सह सको। कोई भी यहां हमेशा के लिए साथ देने वाला नहीं है, अगर जिन्दगी में आगे बरना चाहते हैं तो अकेले चलना सीख लीजिए, पर इस थीतियों से भागना नहीं चाहिए, बलकि उनका डट कर मुकाबला करना चाहिए, समय ब्यक्ति को आगे बरना सिखाता है, समय क सब्दों में उसे आज कहते हैं, रात को रोकर सोना और सुबह उठकर किसी को महसूस भी नहीं होने देना, जिन्दगी ये हुनर भी सिखा ही देती है, लोगों के बातों पर ध्यान देने से अच्छा है, निरंतर कर्म करते रहना चाहिए, क्यूंकि कर्मों से ही ब्यक्ति मह अज्यानी होना उतना सर्म की बात नहीं है, जितना सीखने की इच्छा नो होना, निरंतर कर्म करना ब्यक्ति का धर्म होता है, कर्म से ही लोग सफलता प्राप्त करते हैं, जो मंजिल को पाने की चाहत रखते हैं, समुंदर पर भी पत्थरों के पूल बना देते हैं, जीत औ बुरा हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो हार और अगर ठान लो तो जीत। आपका खुस रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बरी सजा है। मेरी सफलता को देख कर हैरान हैं बहुत लोग किसी ने मेरे पाउं के छालों को नहीं देखा। अगर एक हारा हुआ इनसान हारने के बाद भी मुश्कुरा दे तो जीतने वाला भी जीत की खुसी खो देता है। यह है मुश्कान की ताकत इसलिए सदा खुस रहें और मुश्क गिरते रहो भटकते रहो शीखते रहो लेकिन कभी हार मत मानो यदि लोग आपके लक्षे पर हस नहीं रहे तो समझो आपका लक्षे बहुत छोटा है जो कारिय आज तुम्हें दर्द दे रहा है वही कारिय कल आपकी ताकत बनेगा जब गलती अपनी हो तो हमसे बरा कोई वक चाहिए सब्दों से नहीं अगर कोई व्यक्ति आपसे जलता है तो इसमें उसकी गलती है आपकी नहीं बलकि ये तो आपकी काबिलियत है जो उसे जलने पर मजबूर कर रही है अपने हाथों की लकीरों को क्या देखते हो किस्मत तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते भूखा पेट, खाली, जेब और जुठा प्रेम इनसान को बहुत कुछ सिखा देते हैं मेहनत करने से दिमाग और सच बोलने से दिल साफ रहता है आदमी बरा हो या छोटा फर्क नहीं परता उसकी कहानी बरा होना चाहिए जो इनसान सबकी खुसी चाहता है हर वक्त सबके बारे में अच्छा सोचता है और उनकी परवाह करता है पता नहीं क्यूं वह इनसान जिन्दगी में अकेला रह जाता है लोग जिस हाल में मरने की दुआ करते हैं मैंने उस हाल में जीने की कसम खाई है कल्यूक की हद हो गई अब तो दोखा अपने देते हैं और सानुभूती पराये दे जाते हैं अपना पन तो हर कोई दिखाता है पर अपना कौन है यह तो वक्त ही बताता है कुछी इस तरह रिष्टे तूट जाया करते हैं जब दिल भर जाता है लोग अकसर रूठ जाया करते हैं गम नहीं करना चाहिए किसी भी बात का, जो जिन्दगी में लिखा है, वही होगा, अच्छा समय कभी नहीं आता, समय को अच्छा बनाना परता है, एक वक्त के बाद या तो दर्द खतम हो जाता है, या इनसान ही खतम हो जाते हैं, नाराजगी को कुछ देर चुप रह कर मिट लिया करो, गलतियों पर बात करने से रिष्टे उलच जाते हैं, बदलना तो तय है, हर चीज बदलती है, किसी का दिल बदल जाता है, तो किसी के दिन बदल जाते हैं, कुछ कह गए, कुछ सह गए, कुछ कहते कहते रह गए, मैं सही तुम गलत इस खेल में नो जाने कितने र मजबूत होने का मज़ा तब आता है जब सारी दुनिया आपको कमजोर करने में तुली हो बदलते रिष्टे बदलते लोग और बदलते मौसम चाहे नो दिखे पर महसूस जरूर होते हैं अगर आप खुद से नहीं हारे तो जीत पक्का आपकी ही होगी विश्वास जीतने के लिए पूरी जिंदगी लग जाती है और उसे टोरने के लिए एक पल ही काफी होता है जिंदगी में अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरवाद कर सकता है हर इंसान की दो कहानी होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वह जो वो सबसे छुपाता है करेले से करवे लोग मुसीबत में अक्सर काम आ जाते हैं और सक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर धोखा दे जाते हैं जो ब्यक्ति अपने पास होने वाली वस्तूं से संतुष्ट नहीं है उसे भवश्य में मिलने वाली किसी भी वस्तू से संत जिन्हें आपके दर्द का बिल्कुल एहसास नो हो, उस ब्यक्तिस से सिकायत करना बिल्कुल बेकार है। जिन्हें तो यहाँ सभी इनसान हैं, बस फर्क इतना है कि कुछ जक्म देते हैं और कुछ जक्म भरते हैं। मैंने हर किसिम के लोग देखे हैं अपनी जिन्दगी में, मदद लेकर सुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूप समझने वाले भी। ऐसे लोगों से संभल कर रहना, जो आपके सामने आपके हैं और आपके पीछे आपके खिलाब। तुफान का आना भी जरूरी है, तभी तो मालूम चलता है कि कौन हाथ पकरते हैं और कौन तुफान के डर से हाथ छोर देते हैं। जिन्दगी में पच्ताना छोरो, बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोरने वाला पच्ताए, समय से पहले मिली चीजें अपना मुल्य खो देती हैं, और समय के बाद मिली चीजें अपना अस्तित्व खो देती हैं। समय और सब्द दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करना, ये दोनों नो तो दुबारा आते हैं और नो ही दुबारा मौका देते हैं। जब आप बोलते कम और सुनते ज्यादा हैं, तब आप लोगों को ज्यादा पसंद आने लगते हैं। समय भिताने वाले तो बहुत मिलते हैं, पर समय पर काम आने वाले बहुत कम मिलते हैं। जब अपनों में गद्दार और चाल चलने वाले पैदा हो जाए, तो मैदान में खरा सेर भी कुत्तों से बाजी हार जाता है। सिर्फ किस्मत वालों को ही मिलता है सच्चा प्यार यहां वरना आज कल तो प्रेम के नाम पर सिर्फ टाइम पास किया जाता है यहां पर हर कोई खुद को सही समझता है इसलिए मैंने खुद को ही गलत मान लिया है दोखे ने ही बताया है कि सब दिखावे के अपने होते हैं दोखे बाज लोगों के अंदर एक अच्छी खुबी होती है कि वो मीठा बहुत बोलते हैं चेहरे सब के याद है मुझे बस वक्त का इंतिजार है आज कल के रिष्टों के लिए सबसे खतरनाक वो लोग हैं जो अपनों के खिलाप कानों में जहर घोलते हैं इसलिए अपना सारा वक्त अपना वक्त बनाने में लगा दो जिन्दगी उस दोर से गुजर रही है कि दिल दुख रहा है और चेहरा हस रहा है जेब में छोटा सा छेद क्या हो गया पैसे से ज्यादा रिष्टे बिखर गए मतलब के रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने जल्दी तूट भी जाते हैं बनावटी रिष्टे से कई गुना बहतर है कि हम अकेले रहना सीख लें जो अपनों के सताय होते हैं, अपनों के ठुकराय होते हैं, वो बहुत कठोर हो जाते हैं, दिल से भी और बोली से भी जिंदगी में ज्यादातर दुख उन लोगों को मिलते हैं, जो रिस्तों को सच्चे दिल से निभाते हैं कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुस हो जाते हैं घमंड और अहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने रिस्तों को बिगार लेते हैं उमीद तकलीब तो बहुत देती है पर नौजाने क्यूं इस दिल को फिर भी उमीद लगी रहती है कभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने के लिए लेकिन मन की बात मन में ही रह जाती है महबत और नफरत कहने को तो दो अलग अलग मामूली सब्द हैं लेकिन यही दो सब्दी निसान को भगवान भी बना सकते हैं और सैतान भी बना सकते हैं लोटते वे लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाले कभी लोट कर नहीं आते खूस रहना सीखिए इससे पहले की उदास रहना आपकी आदत बन जाए आज के जमाने में ज्यादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है आज के जमाने में लोग आपकी कदर तभी करेंगे जब उनको आपकी जरूरत होगी सबको अच्छा समझ लेना ये मेरी बुरी आदत है मैं खामोसी से सुनता हूँ अपने खिलाब होने वाली बातें क्यूंकि जबाब देने का हक मैंने वक्त को दे दिया है जूट सुनने का मज़ा तब आता है जब सच्चाई आपको पहले से ही मालूम हो एक बात हमेशा याद रखना कि इस दुनिया में कोई भी परिस्वानी आपकी हिम्मत से बरी नहीं हो सकती इसलिए परिस्वानियों से डरे नहीं डंट कर सामना करें चूप रहना अच्छा होता है लेकिन जब आपके साथ अन्याय हो तब आपको जरूर बोलना चाहिए गिराने वाले जब अपने ही हो तो सभनने में थोरा वक्त लग जाता है